हिंदू पौराणिक कथाओं में लंका के राजा रावण न केवल अपने शासनकाल के लिए बल्कि अपने असाधारण ज्योतिषीय ज्ञान के लिए भी जाने जाते थे। अपनी शक्ति से उसने देवताओं को पराजित किया, लेकिन जल्द ही वे रावण के पुत्र के जन्म के बारे में चिंतित हो गए। देवों को डर था कि दोनों एक साथ मिलकर दुनिया पर कहर बरपाएंगे और इस तरह नौ ग्रहों को प्रतिकूल स्थिति में स्थानांतरित करने का आग्रह किया। हालांकि रावण ने उनकी योजना पर कब्जा कर लिया और सभी ग्रहों को अपने सिर नीचे की ओर रखते हुए कब्जा कर लिया। संत नारद मुनि को स्थिति के बारे में बताया गया और वे देवों और ग्रहों की मदद के लिए पहुंचे। उसने रावण की पीठ के बजाय उसकी छाती पर मोहर लगाकर उसे और अपमानित करने का सुझाव देकर रावण को बहकाने की कोशिश की। अनजाने में रावण ने ग्रहों को बदल दिया और शनि की बुरी नजर, शनि दृष्टि रावण पर गिर गई, जिससे उसके जीवन में कठिनाइयां पैदा हुई।
क्रोधित होकर रावण ने शनि को एक ऐसे पिंजरे में बंद कर दिया जिसमें कोई खुला नहीं था ताकि कोई उनका चेहरा न देख सके। वर्षों बाद हनुमान ने शनि को पिंजरे से छुड़ाया, लेकिन शनि दोष या साढ़े साती से पीड़ित होने के लिए बाध्य थे। शनि ने समझाया कि हनुमान को अपना घर, पत्नी और पुत्रों को छोड़ना होगा, लेकिन परिवार से रहित होने के कारण हनुमान को यह मंजूर था। शनि ने हनुमान के सिर की शरण ली, लेकिन जैसे ही हनुमान राक्षसों से लड़ते रहे और अपने सिर से शिलाखंडों को कुचलते रहे, शनि ने हनुमान के सिर को छोड़ दिया। आशीर्वाद के रूप में शनि ने घोषणा की कि हनुमान शनि दोष से परेशान नहीं होंगे और उन्हें एक इच्छा दी। हनुमान ने विनम्रतापूर्वक अनुरोध किया कि शनि अपने भक्तों को परेशान न करे और तभी से लोग शनि की बुरी नजर से बचने के लिए हनुमान की पूजा करने लगे।